भड़काऊ भाषण और राजद्रोह के मामले में जेएनयू छात्र शरजील इमाम पे अब चलेगा मुकदमा। पॉश अब स्कूलों में भी लागू होगा, कलकत्ता हाईकोर्ट का निर्देश। और कांग्रेस नेता ने दिल्ली हाईकोर्ट में पाँच राज्य में होने जा रहे चुनावों को स्थगित करने की डिमांड रखी। नमस्कार, मैं Bhadra Sinha.
और मैं Apoorva Mandhani और हम आपके सामने एक बार फिर Court Uncourt का ये एपिसोड लेकर आए हैं। जैसा कि आप जानते हैं, शो पर भद्रा और मैं आपको पिछले हफ्ते हुई कोर्ट की बड़ी खबरों के बारे में बताते हैं। इस हफ्ते जैसे कि भद्रा ने बताया, जो पहली खबर है हमारे पास वो आ रही है दिल्ली के करकरडूमा कोर्ट से। दरअसल इस कोर्ट ने शरजील इमाम के खिलाफ चार्जेस फ्रेम कर दिए, यानी कि आरोप तय कर दिए। इसका मतलब ये है कि अब शरजील इमाम को ये जो केस है, जिस जिस तरह के आरोप उन पे लगाए गए हैं, उसका ट्रायल का सामना करना पड़ेगा। अब बात जो है, ये जो पूरा मामला है, ये एफआईआर हुई थी जनवरी 2020 में, जब इमाम की एएमयू में दी गई एक स्पीच वायरल हुई थी। ये एंटी सीएए जिस समय प्रोटेस्ट चल रहे थे उस समय ये स्पीच दी गई थी। और वीडियो में इमाम असम को देश की बाकी हिस्से से जोड़ने वाला जो चिकन नेक बोलते हैं, भूभाग बोलते हैं हिंदी में, उसको ब्लॉक करने की बात कर रहे थे।
जी।
और इसके चलते इसके बाद उन पर कई अन्य केस भी लगाए गए। दरअसल दिल्ली दंगों मामलों में भी एफआईआर में उन्हें आरोपी की तरह ऐड किया गया है। अब जो ये एएमयू स्पीच का जो मामला है, कथित भड़काऊ भाषण का जो मामला है, इस पर अब कोर्ट ने उनके खिलाफ चार्जेस फ्रेम कर दिए हैं। आपको बता दूं, चार्जेस फ्रेम हुए हैं आईपीसी की सेक्शन 124 ए जो कि सिडिशन होता है, राजद्रोह, सेक्शन 153 ए जो दो धर्मों के बीच, संप्रदायों के बीच दुश्मनी बढ़ाने से रिलेटेड सेक्शन है वो, सेक्शन 153 बी जो देश की एकता के खिलाफ बयान देने से रिलेटेड सेक्शन है वो, सेक्शन 505 आईपीसी का सार्वजनिक शांति के खिलाफ बयान देने का, और यूएपीए का सेक्शन 13 भी। तो इन सब सेक्शंस के अंदर अब कोर्ट ने उनके खिलाफ आरोप तय किए हैं।
जी अपूर्वा, आपको ध्यान होगा कि जब ये एफआईआर रजिस्टर हुई थी तो काफ़ी क्रिटिसिज्म हुआ था दिल्ली पुलिस का। काफ़ी लोगों ने बोला था कि ये जो पूरा मुद्दा है ये एक तरीके से शरजील इमाम के फ्रीडम ऑफ स्पीच को जो है वायलेट करता है। मगर अब जो है कोर्ट ने अपना इस पूरे केस में निर्णय देते हुए ये बोला है कि ये जो एलिगेशन लगाया गया था पुलिस पे ये एक तरीके से सही नहीं है। और एक प्राइमा फेसाई फाइंडिंग दी है दरअसल कोर्ट ने, क्योंकि अभी ट्रायल होगा, अभी शरजील इमाम को दोषी करार नहीं किया गया है, केवल जो है उन पे आरोप लगे हैं और अब इसके बाद जो है ट्रायल होगा। और अपने इस ऑर्डर में जो है जो जज हैं एडिशनल सेशंस जज अमिताभ रावत, उन्होंने आ, कुछ ऐसी बातें करी हैं शरजील इमाम के पूरे बैकग्राउंड को लेते हुए। उन्होंने ये बोला है कि इस पूरे जो भाषण के पीछे जो शरजील इमाम का जो एक वो था इंटेंशन जिसे कहते हैं, वो देखना बहुत ज़रूरी है।
आगे चल के कोर्ट ने ये भी कहा है कि जो ये पूरा भाषण था शरजील इमाम का, ये एक ही समुदाय को लेके था, यानी कि जो मुस्लिम्स हैं उनको ही लेके था और उनके बारे में ही था। और बार बार शरजील इमाम ने अपने इन इन इस भाषण में जो है कॉन्स्टिट्यूशन के खिलाफ बात करी, जो कॉन्स्टिट्यूशन के फ्रेमर्स थे उनके खिलाफ बात करी। अपूर्वा, इसमें केवल एक एएमयू स्पीच नहीं है इस केस में। शरजील इमाम ने दो जगह और जो है अपने कुछ स्पीचेस दिए थे, एक असम में और एक वेस्ट बंगाल में। तो इन तीनों स्पीचेस को जो है नज़र रखते हुए कोर्ट ने जो है ये अपनी तरफ से ये बोला है कि जो शरजील इमाम ने इन स्पीचेस में जो काफ़ी कुछ कहा वो एक तरीके से सही नहीं था। अब पूरा मुद्दा था तो एंटी सीएए को लेके, मगर अपने भाषण में उन्होंने कुछ ऐसी बातें बोली जो सीएए से रिलेटेड ही नहीं थी। तो ये सारी चीज़ें जो है कोर्ट का मानना है, जज का मानना है कि ये सारी चीज़ें जो है ट्रायल में शरजील इमाम से पूछी जानी चाहिए कि आखिर क्यों उन्होंने जो है इस तरीके का भड़काऊ भाषण दिया। शरजील इमाम के जो लॉयर हैं उन्होंने डिफेंस में ये बोला कि शरजील इमाम बहुत ही पढ़े लिखे छात्र हैं, उन्होंने दरअसल पीएचडी करी है, थीसिस करी है, रायट्स को लेकर ही उनकी पीएचडी हुई है। मगर इस आर्ग्यूमेंट को भी खारिज करते हुए कोर्ट ने ये बात फिर से कही कि चूंकि वो इतने पढ़े लिखे हैं इसलिए ये बहुत ज़रूरी है देखना कि उनके भाषण के पीछे मकसद क्या था। तो इस इस आर्ग्यूमेंट को खारिज करते हुए कोर्ट ने दरअसल ये बोला कि इतनी इतने पढ़े लिखे होने के बावजूद जिस तरह का भाषण शरजील इमाम ने दिया उसको सुनने के बाद यही लगता है कि वो दो ग्रुप्स के बीच में जो है दुश्मनी बढ़ाना चाहते हैं। अब ट्रायल शुरू होगा, ट्रायल में शरजील इमाम के सामने काफ़ी क्वेश्चंस रखे जाएंगे, काफ़ी प्रश्न रखे जाएंगे। अब देखना यह है कि ट्रायल के दौरान शरजील इमाम इन प्रश्नों को कैसे रद्द करते हैं या खारिज करते हैं।
बिल्कुल, ट्रायल जिस तरह से आगे बढ़ेगा, हमने जैसे आपको बताया उन्हें मुकदमे का सामना करना पड़ेगा, तो इस पर जिस तरह की डेवलपमेंट्स होंगी उसके बारे में भी हम आपको ज़रूर बताएंगे जब ये ट्रायल शुरू होगा।
बिल्कुल।
जो दूसरी हमारे पास आपके लिए खबर है वो कैलकाटा हाई कोर्ट से आ रही है। अब कैलकाटा हाई कोर्ट ने एक केस में ये कहा है कि जो POSH एक्ट है, जो कार्यालयों में यौन उत्पीड़न के खिलाफ उसको उस पर रोकथाम के लिए जिस जो एक्ट बनाया गया था 2013 में, वो स्कूल छात्राओं पर भी एप्लीकेबल होगा, उस स्कूल छात्राओं पर भी लगेगा। अब ये पूरा जो मामला था इसमें ये हुआ था कि दरअसल ये जो स्कूल था, सिक्किम का एक स्कूल था, उसके प्रिंसिपल ने एक टीचर के खिलाफ कंप्लेन दर्ज की थी ये कहते हुए कि कई स्कूल के छात्रों की तरफ से ये कंप्लेंट आई है कि ये जो टीचर हैं इन्होंने उनके साथ गलत तरह की हरकतें की हैं, यौन उत्पीड़न किया है और इसके बाद उनके खिलाफ जो पिटिशनर थे, इसमें जो टीचर थे उनके खिलाफ एफआईआर दर्ज हुई थी पॉक्सो एक्ट के अंदर। अब इनफैक्ट उन्होंने ये कहा था कि 67 स्टूडेंट से उनको कंप्लेंट आई, काफ़ी बड़ा नंबर था। इसके बाद स्कूल ने भी अपनी तरफ से एक इंक्वायरी चालू की, फरवरी 2019 में उन्हें सस्पेंड कर दिया, उन्होंने एक कमेटी भी बैठाई इसमें एक तरह की इंक्वायरी करने के लिए, लेकिन और फिर इस सस्पेंशन ऑर्डर को भी उन्होंने फरवरी 2021 तक एक्सटेंड भी कर दिया, तो काफ़ी लंबा सस्पेंशन उनका चला। तो पिटिशनर ने इसमें ये कहा था कि जो POSH एक्ट है उसके अंदर इस ऐसी कमेटी में किस तरह के मेंबर्स होने चाहिए उस पर बहुत ही डिटेल में दिया गया है पूरा ये जो प्रोसीजर होता है। लेकिन जैसे फॉर एग्जांपल उन्होंने ये कहा, पिटिशनर ने कहा कि जो स्कूल की जो कमेटी थी उसमें एक्सटर्नल मेंबर नहीं था, बाहर का कोई इंडिपेंडेंट मेंबर नहीं था जांच के लिए, ये इसलिए होता है ताकि कमेटी की जो स्वतंत्रता है वो बनी रहे। तो उसी बात को लेकर petitioner central administrative tribunal CAT के पास भी गए और अब कलकत्ता हाई कोर्ट के पास भी आए, ये कहते हुए कि ये जो POSH एक्ट है, अगर इस तरह की कमेटी स्कूल बनाता है तो ये POSH एक्ट के हिसाब से बननी चाहिए, इसके तहत जो प्रोविजंस है उसके हिसाब से बननी चाहिए, ना कि एक अलग तरह की कमेटी। और इस बात पे स्कूल ने ये कहा था कि जो POSH एक्ट है वो स्कूल्स पर इस तरह से लागू नहीं होगा।
बिल्कुल अपूर्वा, दरअसल ये जजमेंट इसीलिए बहुत महत्वपूर्ण है क्योंकि पहली बार किसी हाई कोर्ट ने कहा है कि ये जो पॉश का जो कानून है ये स्कूलों में भी लागू होगा। दरअसल 2013 में जो ये कानून आया था ये ऑफिसेज में जो यौन दुराचार हो रहा था उसको लेके आया था। 1997 में आपको याद होगा सुप्रीम कोर्ट ने एक बहुत ही ख़ास, बहुत ही महत्वपूर्ण जजमेंट दिया था विशाखा, और उसी जजमेंट में जो है गाइडलाइंस रखी गई थी यौन दुराचार को ऑफिसेज में, स्पेशली जो प्राइवेट ऑफिसेज होते हैं उनमें जो यौन दुराचार के केसेस आते हैं उनको हैंडल करने के लिए जो है ये गाइडलाइंस रखी गई थी। और फिर जो है 2013 में इस पूरे मुद्दे पे एक कानून आया और कानून के मुताबिक किसी भी दफ्तर में यदि 10 से ज़्यादा एम्प्लॉय हैं वहाँ पे ये कानून लागू होता है और इसके तहत जो है एक प्रॉपर कमेटी होनी चाहिए हर प्राइवेट ऑफिस में। और यदि यौन दुराचार का कोई कंप्लेंट आता है तो जैसे कि अपूर्वा ने बताया एक कमेटी जो है गठित होती है जिसमें बाहर का यानी कि कोई एनजीओ जो महिलाओं के क्षेत्र में काम करती है या कोई ऑर्गेनाइजेशन, उसका जो है एक मेंबर होना चाहिए और एक तरीके से पूरी सुनवाई होती है इस पूरे आ, कमेटी के सामने। तो अब जो है जो अब जो ये कैलकाटा हाई कोर्ट का जजमेंट आया है, अब इसके बाद यदि किसी टीचर के खिलाफ कोई कंप्लेन करता है, स्पेशली स्टूडेंट्स जो पहले कभी नहीं होता था, तो यदि टीचर के खिलाफ कोई स्टूडेंट्स जो है कंप्लेन करते हैं यौन दुराचार का, तो अब हर स्कूल को जो है पॉश के अंदर जो भी पॉश के अंतर्गत जितने भी रूल्स एंड रेगुलेशंस हैं उनको फॉलो करते हुए कमेटी बिठानी पड़ेगी। और अब ये कमेटी एक तरीके से परमानेंट कमेटी होगी जिसको इंटरनल कंप्लेंट्स कमेटी कहा जाता है। ये हर स्कूल में जो है एक तरीके से परमानेंट कमेटी अब बनेगी और इसके जो है मेंबर्स होंगे, और यदि इसका पालन ना किया गया तो स्कूल के खिलाफ एक तरीके से जो है कुछ कार्यवाही भी हो सकती है।
आ, बिल्कुल। और जो तीसरा हमारे पास आपके लिए आ, केस है वो दिल्ली हाई कोर्ट से आ रहा है। दरअसल दिल्ली हाई कोर्ट में याचिका दर्ज की गई है। हमें पता है कि अगले कुछ महीनों में देश भर में पाँच राज्यों में विधानसभा चुनाव होंगे, लेकिन कोविड के केसेस अब तो आ, कम हो रहे हैं कई राज्यों में, लेकिन इस पिटिशन ने कोर्ट के सामने ये मांग रखी है कि आ, इन ये जो चुनाव हैं इन्हें पोस्टपोन कर दिया जाए कोविड के चलते।
जी अपूर्वा, इस पिटिशन की कोई हेयरिंग तो अभी हुई नहीं है। पिछले हफ्ते ये मैटर सुनवाई पे आया था मगर बेंच जो है वो असेंबल नहीं हो पाई थी, तो हो सकता है इस हफ्ते आए। मगर अपूर्वा, हम अपने दर्शकों को ये बताना चाहेंगे ये पहली बार नहीं है जो इस तरीके की पिटिशन आ रही है। पहले जो है इलाहाबाद हाई कोर्ट में और उत्तराखंड हाई कोर्ट में दोनों में जो है इसी तरीके की पिटिशन आई थी जिसमें यही मांग करी गई थी। उत्तराखंड हाईकोर्ट में ये मांग करी गई थी कि जो उत्तराखंड में चुनाव होने वाले हैं उनको स्थगित किया जाए। उसी तरीके से इलाहाबाद हाईकोर्ट में ये मांग रखी गई थी कि जो यूपी में चुनाव होने वाले हैं उनको स्थगित किया जाए। मगर दोनों ही हाईकोर्ट्स ने इन दोनों अलग अलग पिटिशंस को खारिज कर दिया था। अपूर्वा, आपको ध्यान होगा दिसंबर 2021 में इलाहाबाद हाईकोर्ट ने एक ऑब्जर्वेशन दिया था बेल हेयरिंग के दौरान, जिसमें उन्होंने मोदी सरकार से दरख्वास्त रखी थी कि भाई जो ये चुनाव होने वाले हैं पांच राज्यों में इनको स्थगित कर दिया जाए, क्योंकि उसी दौरान जो है कोविड के केसेस कुछ बढ़ने लग गए थे। तो इस सुझाव के बाद इलेक्शन कमीशन ने एक मीटिंग भी बुलाई थी, मगर आंकड़े वगैरह सब देखने के बाद इलेक्शन कमीशन को लगा कि नहीं, चुनाव हो सकते हैं, तो इसलिए उसके बाद उन्होंने जो है फरवरी और मार्च में डेट्स फिक्स कर दी चुनाव के लिए। दरअसल ये पिटिशन इसीलिए भी खास है आ, क्योंकि आ, आपको ध्यान होगा कोविड का जब सेकेंड वेव आया था तो उसी दौरान वेस्ट बंगाल में भी इलेक्शंस हुए थे और ये कहा गया था कि इन्हीं इलेक्शंस के द्वारा की वजह से जो है केसेस एकदम से बढ़ गए थे। और फिर एक मद्रास हाई कोर्ट में भी हेयरिंग हुई थी जिसमें मद्रास हाई कोर्ट ने इलेक्शन कमीशन के खिलाफ बहुत तीखी टिप्पणी करी थी, ये कहते हुए कि जिस तरह से इलेक्शन कमीशन ने राज्य में चुनाव की अनुमति दी उसको देख के ये लगता है कि एक तरीके से उन्होंने एक मर्डरर का काम किया, मतलब कि उन्होंने एक तरीके से मर्डर किया।
तो इस इस ऑब्जर्वेशन के खिलाफ इलेक्शन कमीशन ने सुप्रीम कोर्ट में भी गुहार लगाई थी। तो ये ऑब्जर्वेशन ओरल था, लिखित में नहीं था, तो इसलिए सुप्रीम कोर्ट कुछ कर नहीं पाया। तो अब देखते ये हैं कि दिल्ली हाई कोर्ट इस पिटिशन को किस तरह से सुनती है।
बिल्कुल, और दिल्ली हाई कोर्ट की बात चल रही है तो आपको एक छोटा सा अपडेट दे दूँ। दिल्ली हाई कोर्ट में अभी एक बार फिर पिछले पूरे हफ्ते मैरिटल रेप का जो केस चल रहा है उसमें हियरिंग हो रही थी। हमने आपको पिछले कुछ एपिसोड्स में इसके बारे में बताया है। अब इसमें इस हफ्ते specially senior advocate Rebecca John की तरफ से कई आर्ग्यूमेंट्स आए। रिबेका जॉन इस केस में अमाइकस के तौर पर कोर्ट की मदद कर रही हैं, यानी कि वो ना ही याचिकाकर्ता की तरफ से हैं ना ही uh, सरकार की तरफ से, वो कोर्ट की बस अपनी कोर्ट को अपनी लीगल एक्सपर्टीज़ के हिसाब से आ, मदद कर रही हैं पूरा मामला समझने में। और इसमें रिबेका जॉन ने कई आर्ग्यूमेंट्स दी। उन्होंने आ, कानून की हिस्ट्री से शुरुआत की, एकदम कब ये कानून आया था, अंग्रेज़ों के ज़माने का कानून है। फिर उन्होंने यूके में किस तरह से अब ये कानून लागू नहीं होता है उसकी बात की, वहाँ के कोर्ट्स ने इस पर क्या बोला है उसकी बात की। और फाइनली उन्होंने ये कहा कि इस कानून, इस एक्सेप्शन को हटा देना चाहिए। उन्होंने कहा कि ये एक्सेप्शन संवैधानिक नहीं होगा और इसे असंवैधानिक डिक्लेयर करके इसे सेक्शन 375 आईपीसी जो कि रेप की डेफिनेशन देता है उसमें ये जो एक्सेप्शन है इसको उससे हटा देना चाहिए।
नहीं,
उन्होंने ये भी कहा, ये सवाल कई बार दरअसल कोर्ट ने उठाया था, स्पेशली जस्टिस सी हरिशंकर जो कि उस बेंच पे, उन्होंने कई बार, एक और अमाइकस है राजशेखर राव, उनसे कई बार पूछा था कि अगर हम ये एक्सेप्शन हटा देते हैं तो क्या इससे एक नया अपराध सामने आएगा, क्योंकि अब जो आ, शादीशुदा लोग होंगे, जो पति होंगे, उनके खिलाफ भी पत्नियों के खिलाफ, पत्नियों पर रेप करने का आरोप लग सकता है।
राजशेखर राव,
उन्होंने ये सवाल कई बार उठाया था। रिबेका जॉन ने, सीनियर एडवोकेट रिबेका जॉन ने अब ये कहा कि उनके हिसाब से इससे कोई नया आरोप नहीं बनेगा, इससे बस एक एक्सेप्शन जो है वो हटा हटा के आ, ऐसा किया जा सकता है। एक और इसके सीनियर एडवोकेट रिबेका जॉन के बाद जो मेंस वेलफेयर ट्रस्ट है, जो कि एक इंटरवीनर है इस केस में, यानी कि वो मेन याचिकाकर्ता नहीं है, लेकिन उन्हें ऐसा लगा कि उन्हें भी सुनवाई मिलनी चाहिए, तो उन्होंने एक एप्लीकेशन फाइल हुई की थी। अब तक आ, उनके पास लॉयर नहीं था, लेकिन थर्सडे को एडवोकेट जे साई दीपक ने उनकी तरफ से आर्ग्यू किया और उन्होंने ये दलील रखी कि कोर्ट को इस पूरे मामले से बाहर रहना चाहिए। उन्होंने कहा, दो विषयों पे उन्होंने आर्ग्यूमेंट दी, उन्होंने लीगल भी आर्ग्यूमेंट्स दी किस तरह से यह संवैधानिक नहीं है, और उन्होंने दूसरे साइड से सोशल भी एक तरह से आर्ग्यूमेंट दी कि किस तरह से कोर्ट को इस पूरे मामले से दूर रहना चाहिए।
दूर रहना चाहिए। और इसमें जो जो देखने वाली बात यह है पूर्वा कि इसमें केंद्र सरकार क्या स्टैंड लेती है। केंद्र सरकार ने, ने इसमें दरअसल एक हलफनामा दाखिल किया था बहुत साल पहले क्योंकि ये दो हाँ 2017 का मामला है तो 2017 में ही केंद्र सरकार ने अपना एक हलफनामा दाखिल किया था जिसमें केंद्र सरकार ने बोला कि कोर्ट को इस मामले से दूर रहना चाहिए, जो साई दीपक ने थर्सडे को अपने आर्ग्यूमेंट्स के दौरान बोला।
2017 में, हाँ जी, काफ़ी टाइम हो गया। हाँ
मगर अब जो है केंद्र सरकार ने एक बारी नहीं मगर दो तीन बारी कोर्ट को ये बोला है कि उनको थोड़ा और समय चाहिए अपना अपना अपनी तरफ से जो भी वो कहना चाहते हैं उसको कोर्ट के सामने रखने के लिए उनको थोड़ा सा और समय चाहिए। उन्होंने कोर्ट को इस बात की भी इंफॉर्मेशन दी कि जो सरकार है वो पूरे इंडियन पीनल कोड को, जो एक क्रिमिनल लॉ है, उसमें जो है जो है बदल हेर फेर बदलने की बात कर रहा है और वो पूरा प्रोसेस अभी चल रहा है। पब्लिक के सजेशंस मंगवाए गए हैं, उस पर सुनवाई हो रही है, उस पर जो है सोच विचार हो रहा है। तो शायद ये जो मामला कोर्ट के सामने है ये शायद इस पूरे प्रोसेस में जो है इस पे भी सोच विचार किया जाए। तो इसलिए जो है कोर्ट ने, हाँ, केंद्र सरकार ने एक और बात बोली कि जो सोच विचार है वो बहुत कंस्ट्रक्टिव है, मगर इसको उन्होंने पूरा एक्सप्लेन नहीं किया है और इसी चीज़ को एक्सप्लेन करने के लिए केंद्र सरकार ने दिल्ली हाई कोर्ट से पिछले हफ्ते दोबारा से थोड़ा समय और मांगा है।
हम्म हम्म
अब देखने वाली बात बस यही है कि केंद्र सरकार अपना अपनी तरफ से क्या कहती है कोर्ट को।
बिल्कुल, इनफैक्ट कोर्ट ने उनको 10 दिन का समय दिया था, तो अब आई थिंक अगले हफ्ते हो सकता है कुछ उनकी तरफ से किसी तरह का एफिडेविट आए या हियरिंग के दौरान, क्योंकि कोर्ट तो हर दिन, ये स्पेशल बेंच जो है कोर्ट की, ये हर दिन 3 बजे बैठती है, लगातार सुनवाई कर रही है, तो जिसमें जिस तरह का ऑफ कोर्स केंद्र सरकार जवाब देती है कोर्ट को, उसके बारे में हो सकता है हम आपको अगले एपिसोड में बताएं।
हो सकता है। लगातार सुनवाई कर रही है। बिल्कुल, तो इस हफ्ते के लिए काफ़ी है पूर्वा।
बिल्कुल भद्रा, आशा करती हूँ आपको ये एपिसोड पसंद आया हो। हमें कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताएं और हमसे जुड़ने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद।
धन्यवाद।